राम राम श्रोता गणों, स्वागत है फिर से आप सभी लोगों का अमारी अपनी चैनल भारत वही सोच नहीं में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम इंडिया के टॉप फाइव डिजल लोकोमोटिव को रैंकिंग देने वाले हैं उनके होर्स पावर के बेस पे दोस्तो हमारा ये वीडियो शुरू करें उसके पहले मैं आप लोगों को थोड़ी सी इंफोर्मिशन से अपडेट कर दू कि अभी कुछ महिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था इसमें दोस्तो मैंने आप लोगों को डीटेल में लोकोमोटिव की केटेगरी वाइस बताया था कि कहां कहां पर कौन से लोकोमोटिव मेनिफेक्चर होते हैं लेकिन दोस्तो उस वीडियो में मैं DLMW यानि की Deezer Loco Modernization Works को इंक्लूड करना बूल गया था यहाँ पर भी दोस्तो वेब 7 लोकोमोटिव का प्रोड़क्शन होता है तो अब इसे मिला के हमारे भारत में टोटल 5 लोकोमोटिव मेनिफेक्चरिंग यूनिट्स हैं दोस्तो तब मैं थोड़ा confused था इसलिए मैंने DLMW को include नहीं किया था लेकिन दोस्तो अब कोई confusion की बात नहीं है और मेरी तरफ से आप लोगों को कोई अधूरी या फिर गलत information ना पहुचे इसलिए मैंने आप सभी लोगों को इसके बारे में update कर दिया है और दोस्तो अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं और अगर लोकोमोटिव के production के बारे में detail में जानना चाहते हैं तो मैं आपको मेरे इस वीडियो की इधर right side eye button पे link दे दे रहा हूँ आप वहाँ जाके देख सकते हैं तो चलिए दोस्तो अब बिना किसी देरी के शुरू करें हमारा आज का वीडियो और focus करें हमारे topic पे top 5 diesel locomotives of Indian railways based on their horsepower पर तो हमारी इस list में 5th position पे आता है Elko based WDM 3D दोस्तो ये locomotive Elko series का सबसे successful locomotive है और साथ ही ये 3300 horsepower तक generate कर सकता है दोस्तो ये most advanced Elko locomotive था जो EMD के features जैसे की microprocessor control के साथ आता था अब दोस्तो नाम से ही जैसा कि आप देख सकते हैं WDM 3D एक mixed type locomotive है जो कि passenger और freight दोनों ही traffic के लिए use होता है अब दोस्तो 4th position की बात करें तो 4th position पे आता है EMD based WDP4 जो की 4000 horsepower का passenger traffic के लिए बना हुआ locomotive है दोस्तो WDP4 EMD का हमारी Indian Railways के network में पहला passenger dedicated diesel locomotive था जो की काफी ज्यादा modern था अभी तक हमारे Indian Railways के network में alcohol locomotive ही चलते थे जो काफी पूराने हो गए थे तो WDP4 के आने के साथ साथ Indian Railway में काफी ज्यादा modernization होने लगा अब दोस्तो तीसरी position की बात करें तो तीसरी position के बहुत सारे दावेदार है जिन में आते हैं WDG4D, WDG4G, WDG4, WDP4D और WDP4B दोस्तो ये एक, दो, तीन, चार और पांच, पांचों के पांचों locomotive इसले तीसरी नमबर पर है क्योंकि इनका on and average horse power का जो output है वो लगबग same है ये पांचों के पांचों locomotive 4500 HP तक का horse power generate करते हैं अब दोस्तो ये ranking हम horse power के base पे कर रहे हैं इसले ये पांचों locomotive एक साथ हैं वरना इन में काफी अंतर है WDP4B और WDG4 एक single cab locomotive है वहीं दूसरी और बाकी के तीन एक dual cab locomotive है और उसमें भी दोस्तो WDG4D और WDP4D तो EMD based है और WDG4G GE based है और दोस्तो यहाँ पे technology का भी काफी ज्यादा difference है अगर हम technologically इन सभी locomotive को compare करने बैठ है तो इनमें भी काफी ranking आगे पिछे हो जाएगी तो इसे छोड़ते हैं अभी दोस्तो वह हम किसी और वीडियो में बात करेंगे अब आगे बढ़ जाए हमारी दूसरी position पर तो दूसरी position पर आता है थोड़ा पूरा ना हो चुका लेकिन अभी दमदार locomotive हमारा EMD based WDG5 Bheem दोस्तो WDG5 Bheem 5500 HP के horse power generate करता है और इसी के साथ ये हमारी top 5 locomotives of Indian railways की list में दूसरे number पर आता है और दोस्तो भीम पर तो मैं आँख बंद करके आप से शर्त लगा सकता हूँ कि इसके बारे में आप सभी को पता ही होगा क्योंकि हमने हमारी channel पर इतने सारे इसके comparison वीडियो डिटेल में बनाए है कि आप वो देख देख के ही इसका अंदाजा पहले ही लगा लेंगे तो चलिए दोस्तो अब अगर हम बात करें हमारी पहले number की position पर तो ये भी आप लोग को पता ही होगा क्योंकि already हम हमारे पहले number और दुस्रे number के locomotive का जो comparison है वो बहुत शुरुआत में कर चुके है तो दोस्तो हमारी first position पर जो locomotive है वो है हम सभी का फेवरेट WDG 6G याने की अंगत ये दोस्तो एक 6000 horsepower का locomotive है जो GE द्वारा specifically हमारे Indian railways के लिए डिजाइन किया गया है और इसी के साथ ये हमारे list में top तो करता ही है लेकिन इसका एक और world record है कि ये world का lightest 6000 horsepower वाला locomotive है तो दोस्तो इस तरह हमने देखे top 5 locomotives of Indian railways based on their horsepower आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तो उम्मिद करता हूँ आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करना जरूर से मत भूलिएगा और साथ ही अगर आप लोग आज नए है तो हमारी चैनल को subscribe भ दीजेगा मिलते हैं हमारे किसी और नए वीडियो में तब तक के लिए भारत माता की जाए जाए हिंद and God bless you all